Hello friends, welcome to my YouTube channel Ashif Azad. Dosto आज इस video में हम बात करने वाले हैं कि Adhar Card में online update kaise kare और online update करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। दोस्तों इस video में हम आप, आपको सब कुछ बताएंगे कि online update करने के क्या फ़ायदे हैं और क्या नुकसान है। तो दोस्तों video को पूरा देखिए और आप, आप इस चैनल पर नए हैं तो पहले चैनल को subscribe कर लीजिए और बेल आइकन को ऑन कर दीजिए ताकि आपको ऐसे video का नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो दोस्तों चलिए video को शुरू करते हैं। तो दोस्तों हम आपको बता दें कि हम अपने Adhar Card में online update किए थे जो कि तेरह जनवरी को किए थे और अभी भी उसका स्टेटस क्या शो हो रहा है वो आपको पहले हम आपको दिखा देते हैं कि हम उसको online update किए थे। जो देखिए दोस्तों यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा होगा acknowledgement receipt for S S U P demographics update और यहाँ पे ट्रांजैक्शन सक्सेसफुल और यहाँ पे मेरा यू आर एन नंबर है और यहाँ पे देखिए डेट लिखा है, यहाँ पे पेमेंट डेट एंड टाइम जो लिखा है देखिए यहाँ पे तेरह जनवरी दो हज़ार इक्कीस। तो दोस्तों हम अपने Adhar Card में नाम सुधार करने के लिए online update किए थे तेरह जनवरी को और अभी तक दोस्तों अभी तक मेरा कोई भी सुधार नहीं हुआ है और मैं काफ़ी परेशान हूँ इसको लेके कि मेरे Adhar Card में नाम जो था वो गलत था, उसको सुधार करने के लिए हम online update किए थे कि जल्दी हो जाएगा एक हफ्ता के अंदर में। हम video भी देखे थे यूट्यूब पे जिसमें पता चला था कि अड़तालीस घंटे में, तीन दिन में, दो दिन में Adhar Card में update हो जाता है, जिसके कारण हम आधार सेंटर पे नहीं जाके online update अपने से खुद से किए हैं और अभी तक मेरा जो है वो अभी तक ये पेंडिंग ही दिखा रहा है। दोस्तों ये बहुत बड़ी गलती है इसकी, ये online update की, कि हम लोग जब भी online update करते हैं तो हमारा पेमेंट हो जाता है और update नहीं होता है, और अगर update हो भी जाता है तो बहुत time लगता है। दोस्तों इसमें हम क्या किए, कस्टमर केयर से भी बात किए कि हमारा update अभी तक क्यों नहीं हुआ, तो वो सीधा बात कर रहा है कि सर देखिए update का जो ड्यूरेशन होता है वो नब्बे दिन का होता है। तो दोस्तों वो बोल रहा है कि आप नब्बे दिन तक इंतज़ार करिए तब update होगा। अब बताइए लोग online update करते हैं कि उनका काम जल्दी हो जाए और कहीं जाना ना पड़े और लाइन में धक्का ना खाना पड़े, क्योंकि आधार सेंटर पे आप भी जानते हैं कि आधार सेंटर पे जाने के बाद लंबा लाइन रहता है, उसमें लाइन लगाइए, फिर फॉर्म भरिए और फिर online अपडे-, update करने के लिए उनको फॉर्म दीजिए, जिसमें बहुत मुश्किल होती है दोस्तों। तो लोग online update कर लेते हैं कि जल्दी हो जाएगा। अभी हम आपको दिखाते हैं इसका कि मेरा अभी स्टेटस क्या शो हो रहा है। तो दोस्तों चलिए हम पहले अपने क्रोम ब्राउज़र को, तो दोस्तों यहाँ पे क्रोम ब्राउज़र में आने के बाद U I D A I लिख के सर्च करेंगे। दोस्तों ये लिख के सर्च करने के बाद आपको ये सबसे ऊपर वाला वेबसाइट दिखाई दे रहा है U I D A I dot G O V dot in, इसको ओपन करेंगे। इसको ओपन करने के बाद दोस्तों देखिए यहाँ पे नीचे हम आए और यहाँ पे देखिए यहाँ पे अपडेट आधार पे यहाँ पे देखिए लिखा है check online demographics update status. तो दोस्तों हम इसको ओपन करते हैं और आपको दिखाते हैं कि अभी तक मेरा क्या शो कर रहा है, जो कि हम तेरह जनवरी को ऑनलाइन अपडेट करने के लिए किए थे। तो दोस्तों यहाँ पे अपना मैं आधार नंबर लिख दे रहा हूँ और आपको स्टेटस शो करके दिखा। तो दोस्तों चेक स्टेटस पे क्लिक करने के बाद मेरे मोबाइल पे एक ओटीपी जा चुका है, उस ओटीपी को हम यहाँ पे एंटर करेंगे और चेक स्टेटस पे क्लिक करेंगे। ठीक है, तो दोस्तों ओटीपी का वेट कर लेते हैं। दोस्तों ओटीपी एंटर करके चेक स्टेटस पे क्लिक करने के बाद देखिए आपको यहाँ पे देखिए क्या शो हो रहा है। यहाँ पे लिखा है the update request is in progress, you will get a SMS notification on disposal of the update request. तो दोस्तों ये देख लीजिए, आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा होगा कि हम इसको तेरह जनवरी को ऑनलाइन अपडेट करने के लिए किए थे, जो कि नाम में चेंज करना था, और वो अभी तक अपडेट नहीं हुआ है। दोस्तों हम कितना बार इसके कस्टमर केयर से, जो कि आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है कंटेक्ट अस टोल फ्री नंबर उन्नीस सौ सैंतालीस, इस पे कॉल करके भी हम पता किए हैं कि सर हम ऑनलाइन अपडेट करने के लिए मोबाइल से किए थे और अभी तक मेरा अपडेट नहीं हुआ। तो वो मुझसे कुछ डिटेल्स मांगा और उसको बताएँ डिटेल्स, और वो बोल रहा है कि सर आपका अभी डिटेल्स शो नहीं हो रहा है। तो हम बोले कि सर हम इसको ऑनलाइन किए थे कि जल्दी हो जाए और अभी तक नहीं हुआ, हम क्या करें इसको। तो हम बोले कि सर हम इसको सोच रहे हैं कि जाके ऑफलाइन जैसे आधार केंद्र पे जाके इसको करवाएं। तो बोल रहे हैं कि सर वहाँ से भी नहीं होगा, आप नहीं कर सकते, आप एक काम करिए इंतज़ार करिए, इसका नब्बे दिन तक टाइम होता है, उसके अंदर में नब्बे दिन के अंदर में आपका अपडेट हो जाएगा। तो दोस्तों बताइए, हम लोग ऑनलाइन अपडेट करते हैं जल्दी हो जाने के लिए और ये इतना टाइम लगेगा तो कोई कैसे ऑनलाइन अपडेट करेगा। तो दोस्तों हम तो बोलेंगे कि आपको अगर जल्दी है और Adhar Card में नाम या कुछ भी चेंज करवाना हो तो आधार केंद्र पर ही जाएं और वहां पे जाके अपडेट करवाएं। ऑनलाइन मोबाइल से अगर करने की कोशिश करिएगा तो यही दिक्कत होगा। तो दोस्तों आशा करता हूँ कि आपको समझ में आ गया होगा, और video अच्छा लगा हो तो लाइक करिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि ऐसे ही आपको हेल्प करता रहूँ। तो दोस्तों मिलते हैं अगले video में। जय हिंद।